दोस्तों आज की video में हम देखेंगे अपस्टॉक एप्लीकेशन अगर आप यूज़ कर रहे हो और आप कमोडिटी में ट्रेडिंग करते हो यानी कि एमसीएक्स में ट्रेडिंग करते हो तो किस तरीके से आपको ये ट्रेडिंग करनी होती है, क्या-क्या चीज़ें होती है, सारी चीज़ें इस video में बताऊंगा। चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए video शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं अपस्टॉक में हमने यहाँ पे लॉगिन कर दिया है और कमोडिटीज़ की अलग सी एक प्लेलिस्ट मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। अब कमोडिटीज़ में अगर आप ट्रेड करते हो तो आपको सिर्फ फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ही ट्रेड करना होता है। इसका टाइमिंग होता है सुबह नौ बजे शुरू होता है, रात को ग्यारह बजे यहाँ पे जो ट्रेडिंग है वो ख़त्म होती है। नाइन ए एम से लेके ग्यारह पी एम तक आप इंट्राडे ट्रेडिंग यहाँ पे कर सकते हो, या फिर आप कैरी फॉरवर्ड भी जब तक इसका एक्सपायरी है तब तक ये ट्रेड ले सकते हो, लेकिन सिर्फ एफ एन ओ में करना पड़ेगा। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ही आपकी ये ट्रेडिंग होती है। आप स्टॉक की तरह होल्डिंग में ये चीज़ नहीं कर सकते कि लिया और दो तीन साल होल्ड किया, दस साल होल्ड किया, ऐसा नहीं कर सकते। एक्सपायरी होगी तब आपको एग्जिट करना पड़ेगा। अब डिफरेंट डिफरेंट कमोडिटीज़ हमने यहाँ पे ऐड की है, जैसे गोल्ड पेटल है, गोल्ड जीवा है, या फिर गोल्ड है, एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम मिनी है, क्रूड oil मिनी है, क्रूड oil है, और भी बहुत सारे कमोडिटीज़ यहाँ पे आपको ट्रेड करने का मौका मिलता है। अभी यहाँ पे मैंने फ्यूचर्स ऐड किए हैं, मैं आपको यहाँ पे जो ऑप्शंस है वो भी ऐड करके दिखाऊंगा। अब यहाँ पे हम क्रूड oil की अगर बात करें तो क्रूड oil commodity की हम बात करें तो क्रूड oil में हमें ऑप्शंस भी यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। करंट प्राइस पाँच हज़ार सात सौ के आसपास चल रही है, तो पाँच हज़ार सात सौ के आसपास ही हम यहाँ पे जो कॉल पुट है वो लेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो तेईस जून, चौदह जून, चौदह जून, सत्रह जुलाई, बहुत सारे यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स मिल जाते हैं। तो कॉल और पुट हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और किस तरीके से ट्रेड करना है वो भी देखते हैं। अब क्रूड oil का कॉल और पुट हमने ऐड कर दिया है और क्रूड oil फ्यूचर भी हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो सबसे पहले फ्यूचर में देखते हैं, फ्यूचर में लॉट साइज़ क्या होता है, क्या सारी चीज़ें हैं। तो समरी में आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी। हाई कितना है, लो कितना है, ये सारी चीज़ें, बिड और आस्क प्राइस, ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं। चार्ट आपको देखना है तो नॉर्मल चार्ट होता है, जैसे आप स्टॉक का चार्ट देखते हो वैसे ही क्रूड oil का चार्ट होता है। इसमें कोई ऐसा बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि क्रूड oil का चार्ट कुछ अलग होगा। प्राइस वैसी ही होती है, कैंडल स्टिक वैसे तरीके से ही आपको देखनी होती है और जो भी ब्रेकआउट आपको देखना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस देखना है, उसी तरीके से आपको देखना होता है। बाय अगर आपको करना है तो बाय भी कर सकते हो, अगर आप बुलिश हो तो बाय करोगे, बेरिश हो तो आप सेल करोगे। तो हम बाय के ऊपर देखते हैं क्या सिचुएशन यहाँ पे है। तो यहाँ पे आप क्वांटिटी एंटर करोगे, डिलीवरी में लेना है तो डिलीवरी में ले सकते हो, इंट्राडे में लेना है तो इंट्राडे में भी ले सकते हो। बाकी ऑर्डर टाइप सेम होता है, मार्केट के प्राइस के ऊपर यहाँ पे मार्केट प्राइस दिया है, मार्केट प्राइस के ऊपर एग्जीक्यूट कर सकते हो, लिमिट लगा सकते हो, स्टॉप लॉस लिमिट और market limit, market stop loss भी लगा सकते हो। तो क्वांटिटी हम एक करते हैं। अब हम एक क्वांटिटी यहाँ पे लेते हैं तो क्रूड oil का जो लॉट होता है वो एक लॉट हंड्रेड बैरल के समान होता है, यानी कि आप एक क्वांटिटी बाय करते हो तो हंड्रेड बैरल आप यहाँ पे बाय करते हो। इसके लिए टोटल मार्जिन आपको रिक्वायरमेंट है एक लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये। फिलहाल मेरे अकाउंट में इतने पैसे नहीं है, मैंने कमोडिटी पे ज़्यादा मैं ट्रेड नहीं करता हूँ, इक्विटी के ऊपर फोकस करता हूँ। आपको सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ, तो मैं कोई भी रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ।
इसके साथ साथ कमोडिटी की लॉट साइज़ के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है कि क्या लॉट साइज़ होता है, क्या टिकर साइज़ होता है, मार्जिन कितना होता है, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। वो ज़ीरोधा का वीडियो है, लेकिन आप कमोडिटी का अंदाज़ा आपको आ जाएगा लॉट साइज़ का वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, यहाँ पे मार्जिन इतना लगेगा, इतना मार्जिन होगा, इतने पैसे होंगे तो ही आप ट्रेड कर सकते हो। अब आप बोलेंगे कि डिलीवरी में इतना मार्जिन लगता है तो इंट्राडे में आपको कम मार्जिन लगेगा, तो ऐसा नहीं है। डिलीवरी करो या ट्रे आप इंट्राडे करो, सेम ही मार्जिन आपको यहाँ पे पे करना होता है। मान लीजिए मोटा मोटा ट्वेंटी परसेंट अपफ्रंट मार्जिन आपको यहाँ पे देना होता है। अगर आप यहाँ पे कवर ऑर्डर भी लगाते हो तो भी आपको यहाँ पे सेम ही मार्जिन रिक्वायरमेंट है, सेम ही पैसे देने पड़ते हैं फ्यूचर में। तो ये फ्यूचर की बात हो गई। अगर आपको बाय करना है तो रिव्यू बाय ऑर्डर कर सकते हो। रिव्यू बाय ऑर्डर में आपको यहाँ पे पूरी डिटेल लगेंगे दिखने के लिए मिलेंगी कि चार्जेस कितने लगेंगे और टोटल मार्जिन रिक्वायर कितनी है। तो ये सारी डिटेल करने के बाद आप ऑर्डर सबमिट कर सकते हो और आपका ये जो फ्यूचर है वो बाय हो जाएगा और आप तुरंत उसी दिन भी बेच सकते हो या फिर एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो और प्रॉफिट के बाद एग्जिट कर सकते हो। तो ऐसा कोई नहीं है। बहुत लोगों को सवाल होता है कि हमने अगर इंट्राडे में लिया है तो उसी दिन करना पड़ता है, लेकिन हम डिलीवरी में ले तो इंट्राडे में ही उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो हाँ, आप कर सकते हो, डिलीवरी में लेते हो तो भी उसी दिन एग्जीक्यूट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं फ्यूचर्स की। अगर हमको call option put option buy करना है तो क्या यहाँ पे सिचुएशन है वो देखते हैं। चार्ट यहाँ पे भी आप देख सकते हो, इसका भी चार्ट देख के आप जो भी कैलकुलेशन है वो कर सकते हो और बाय कर सकते हो यहाँ पे क्रूड ऑयल का कॉल ऑप्शन। अब कॉल ऑप्शन बाय करने के लिए आपको फिर से डिलीवरी या इंट्राडे का यहाँ पे मौका मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ देखनी होगी, एक लॉट आपको हंड्रेड बैरल का ही आएगा, लेकिन आप प्राइस जो पे करोगे यहाँ पे पूरा का पूरा जो फ्यूचर में एक लाख अठहत्तर हज़ार रुपये लग रहे थे वो नहीं लगेंगे। यहाँ पे आपको देने होंगे सिर्फ सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़, क्योंकि premium sixty eight sixty nine rupees चल रहा है। तो ऑप्शन बाइंग में क्या होता है कि आप जितना प्रीमियम चल रहा है उतना ही पैसा पे करते हो। अब हंड्रेड बैरल के ऊपर सिक्सटी एट रुपीज़ चल रहा है तो आपको छः हज़ार आठ सौ रुपये ही यहाँ पे पे करने हैं। लेकिन यही चीज़ अगर आप करते हो ऑप्शन सेलिंग में, तो ऑप्शन सेलिंग में कुछ और चीज़ होती है। अगर हम यहाँ पे देखें कि ऑप्शन सेलिंग कैसे करनी है, तो सेल में अगर आप जाओगे तो प्राइस सेम चल रहा है यहाँ पे सिक्सटी नाइन पॉइंट ट्वेंटी के आसपास, लेकिन अगर आप एक लॉट यहाँ पे सेल करना चाहते हो तो आपको एक लाख चौरासी हज़ार सात सौ छियानवे रुपये देने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको अपफ्रंट मार्जिन देना पड़ता है। सेलिंग थोड़ी सी रिस्की होती है, वैसे बाइंग भी रिस्की होती है, लेकिन सेलिंग का टोटल गणित अलग होता है। इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे आपको मार्जिन ज़्यादा देना पड़ता है, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी है नहीं ना ये, तो आप नहीं है वो उसको सेल कर रहे हो, इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसे यहाँ पे देने पड़ते हैं। तो जैसे स्टॉक में शॉर्ट सेलिंग होती है या फिर ऑप्शन की सेलिंग होती है, उसमें ज़्यादा पैसा देना पड़ता है, सेम आपको कमोडिटी में सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो इस तरीके से आप इंट्राडे ट्रेडिंग हो या फिर डिलीवरी ट्रेडिंग हो, इस पर्टिकुलर कमोडिटीज़ में कर सकते हो, चाहे ऑप्शंस में करो हो चाहे फ्यूचर्स में करो, सेम आपको सारी चीज़ें करनी है। अब एक और एग्जांपल देखते हैं गोल्ड का। गोल्ड के यहाँ पे मैंने तीन कॉन्ट्रैक्ट ऐड करके हैं अलग अलग से। अब गोल्ड पेटल में क्या होता है कि एक जो क्वांटिटी होती है वो एक ग्राम की होती है, मतलब एक ग्राम का एक लॉट होता है और उसके लिए आपको पैसे कम देने होते हैं। तो अगर आपको सेफ करना है, सेफ ट्रेडिंग करनी है, ज़्यादा पैसे नहीं है आपके पास, तो आप गोल्ड पेटल में ट्रेड कर सकते हो और एक ही ग्राम का आपको यहाँ पे गोल्ड में ट्रेड करना होगा। तो यहाँ पे आप लॉट भी बढ़ा सकते हो, जैसे कि तीन चार लॉट ले लिए तो भी दो हज़ार तीन हज़ार में आपकी ट्रेडिंग हो जाती है। तो ये भी आप इंट्राडे में कर सकते हो और डिलीवरी में भी सेम आपको सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। अगर आप गोल्ड यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करते हो गोल्ड ये वाला, तो इसमें क्या होता है कि इसमें आठ ग्राम गोल्ड आता है, मतलब एक लॉट का आठ ग्राम आपको देना है और इस तरीके से आपका जो मार्जिन है वो चेंज होता रहता है। और इंट्राडे में आप सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन इसका जो प्राइस है वो एक्चुअल गोल्ड की प्राइस से थोड़ा सा आपको डिफरेंस यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये थोड़े से डिफरेंस होते हैं, वो आपको पता होने चाहिए किस तरीके से एनालिसिस करना है, चार्ट का एनालिसिस करना है। चार्ट एनालिसिस करने के बाद ही जो भी ट्रेडिंग है वो आप करिएगा, क्योंकि commodity trading हो या फिर इक्विटी ट्रेडिंग हो, trading is a risky business, तो आपको पूरा एनालिसिस आना चाहिए और एनालिसिस के बाद ही आपको ट्रेडिंग यहाँ पे करनी चाहिए। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कमोडिटीज़ आप ऐड कर सकते हो और Upstox में commodity trading कर सकते हो आसानी से। अगर आप पूरा का पूरा फ्यूचर ट्रेड करना है तो आपके पास कैश जो है वो काफ़ी अच्छी तरीके से होना चाहिए, आपके पास फंड होना चाहिए। अगर फंड नहीं है तो आप जैसे मैंने कहा कि गोल्ड पेटल हो गया, क्रूड ऑयल मिनी हो गया, एल्यूमिनियम मिनी हो गया, तो कम पैसे में इसके इसमें आप ट्रेड कर सकते हो और आसानी से आपकी ट्रेडिंग जर्नी शुरुआत कर सकते हो। सो, ये था पूरा कि अपस्टॉक में आपको commodity trading किस तरीके से करनी है। मैंने ऑर्डर एग्जीक्यूट करके नहीं दिखाया है क्योंकि मैं ज़्यादातर यहाँ पे कमोडिटीज़ में अपस्टॉक में ट्रेडिंग नहीं करता हूँ और इतना फंड भी मैंने अभी यहाँ पे ऐड नहीं किया है, इसकी वजह से मैंने ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट करके नहीं दिखाया। लेकिन आप सेम प्रोसीजर फॉलो करके ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हो और इस तरीके से ही कमोडिटी में ट्रेडिंग कर सकते हो। बाकी इस video में इतना ही दोस्तों। अगर कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ लेना। वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट में बता देना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।